नमस्कार साथियों गुर्कुल ऑनलाइन क्लासेस के स्मंच पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मैं पवन सिंग आप सभी का एक बार फिर से हारदिक अभिनन्दन करता हूं साथियों आगामी पुलिस भरती परिच्छा को ध्यान में रख करके हमारे संस्थान की ओर से चलाई जा रही एक विशेश मुहिम वादा वर्दी के तहट हम विगत कुछ दिनों से आपके सम्मोग हिंदी के कुछ महत्तुपूर्ण प्रश्णों के साथ उपस्तित होते रहें आज उसी करी में एक विशेश अंग के साथ हम आप सब के सामने उपस्तित होए हैं और आज के अंग का शीर्षक है पर्यायवाची तो साथियों जैसा की देखा गया है कि वोकैब में वोकैब में कहकेते हैं पर्यायवाची विलोम और जो वाक्यांश होते हैं अनेक मंदित प्रश्ण परिच्छा में लगातार और अच्छी संख्या में पूछे जाते हैं तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमने ये निश्चित किया था कि अपने पांच दिनों में एक दिन हम वुकैक के टॉपिक्स को लेकर कि आपके सामने उपस्तित होंगे अपनी अंतिम शुक्रवार की चर्चा में हम लोगों ने वाक्यान इसके कुछ महत्वपूर प्रश्णों पर अपनी चर्चा को किया था और चुकि आज शुक्रवार का दिन है तो आज हम फिर से एक दूसरे टॉपिक जो की परियाइवाची का है उसके साथ आपके सामने उपस्तित है त कुछ महत्वपूर प्रश्ण प्रश्णष तो हमारा सातियों आज का पहला प्रश्ण है हमारा पहला प्रश्ण के रहा है कि तरणी ठीक है इसका प्रश्याइवाची क्या होगा तो विकल्प देखते हैं इसका وिकल्प है ए सूरिव बी नाव सी यूवती और दी नदी तो यहां पर तरणी का जो शुद्य सब्द होगा या प्रयाइबाची होगा वो होगा विकल्पे सुद्य सुद्य जो है वो तरणी का प्रयाइबाची हो जाएगा अब यहां पर देखने लाइक प्रिश्ट साथियों क्या है यहां पर नाव भी दिया हुआ है यहां पर नाव भ एक होता है तरणी और एक होता है तरणी ठीक है तो यहां पर ध्यान रखेगा यह दोनों कैसे हैं यह शब्दियुक्म के प्रियुक्त होने वाले पद है जब कि इसका अर्थ अगर देखें तो यहां पर यह तरणी का अर्थसातियों सूर्य होता है तरणी का अर्थसातियों स इसको हम किस नाम से जानते हैं? नाव के नाम से जानते हैं。 तो देखें यहाँ पर चोटी की जगा बरी है होता, साथ्यो इस प्रश्टरिक आंसर विकल्ब B हो जाता। बी हो जाता है, लेकिन ठीक है यहाँ परपद्द क्या है दरणी है, इसका अंसर होगा विकलब A ठीक है, इसी प्रकार सतिहयों Khalidyaanak Actually Matter of I atau यूति का एफ पढ्राइवाची उन्हें विसी प्रकार से होता है जिसको हम लोग बोलते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं तरूनि क्या बोलते हैं तरूनि जो परियावाची होता साथ्यों किसका नव कलता है मेघंए मेग का पजयावची आपको बताना है विकल्पे पयस, B, नबचारी, C, यहां पर सोरी भरतनी शोदित कर लिजे, यह जलादी नहीं हो करके होगा, जलादी ठीक है, जलादी और D, पयोद, ठीक है, तो साथ यहां पर ध्यान रखेगा, यहां पर मेग का जो पजयावची होगा वो यहां पर होगा, विकल्प D, पयोद, पयोद, ठीक है, अब जलादी ध्यान से देखेगा साथ यहां पर एक बिंदू के साथ में आप लोगों को अवगद कराना चाहता हूँ, यह बहुत महत तुकूर बिंदू हो सकता आपके लिए, यहां पर देखे साथ यहोग, जल, यह दूसरे सब्दों में हम लोग कहें, पानी, पानी के पर्यायवाची से हम लोग किस प्रकार से अन्य पर्यायवाचीयों का निर्मार करते हैं, जला ध्यान रखेगा, अगर हम बात करें तो पानी के पर्यायवाची साथियों क्या हो सकते हैं, तो पानी के पर्यायवाची कि रूप में साथ हूँ, आप लोग क्या ले सकते हो, आप लोग ले सकते हो जल, आप लोग ले सकते हो अम्बू, आप ले सकते हो नीर, वारी, इत्यादि और भी हो सकते हैं, ठीके?? अब ध्यान रखेगा अगर जल का पर्याइवाची जो है जल का जो पर्याइवाची है उसमें हम क्या करें जाप्रत्याई के रूप में जोड़ दें पानी के पर्याइवाची में क्या करें जाप्रत्याई के रूप में जोड़ दें तो साथे देखें क्या बनेगा यह प्रकार से बन जाएगा अम्बुज। इसी प्रकार से बन जाएगा नीरज। और अगला पद हो जाएगा वारिज। का ही तो यहां रहें रहं के साथ हो जैसे ही पाणी के साथ ज़ूरता है तो वह सारे के सारे किस नाम से जानते हैं पराफ़काहिक होता है किससी प्रकार से ध्य प्रत्या जुड़ गया जल के साथ क्या हुआ धी प्रत्या जुड़ गया तो यहां पर देखे पत क्या बनेंगे साथियों बने का जला धी जला धी अम्बुधी वारी धी और तोय धी यह नीरदी यह दीरदी भी बन सकता है ठीक है तो यहां पर देखे यहां पर जब धी प्रत्या जुड़ेगा तो साथियों यह सब जो होंगे वो किसके? समुद्र के पर्यावाची बन जाएंगे किसके बन जाएंगे? समुद्र के पर्यावाची बन जाएंगे ध्यान रखेगा एक ही पद से मैं बता रहा हूँ पानी में जा प्रत्य जुड़ा तो किसका बना? कमल का बना पानी में धी पृत्ते जुड़ा तो किसका बना शमुद्र का बना और इसी प्रकार से यहां पर क्या हुआ अगर दा पृत्ते जुड़ गया तो सब्द देखे क्या बना जलद अंभुद तोयद और नीरद नीरद तो साथ हैं ये सारे किसके बन जाएंगे? ये सारे बादल के बन जाएंगे. किसके बन जाएंगे? बादल के. अब देखे, आपको यहां पर बताना है कई लोगों को देखे, vegाएपे confusion हो सकता है कि Sər जलदी लगा है ऍई प्रत्य समें क्या है? धी लगा है और इसमें प्रत्य क्या लगा है दा लगा है ठीक है ना प्रत्य एक में धी लगा है एक में दा लगा है तो यह अगर आपको यह याद है कि धी प्रत्य से किसका बनता है समुद्र का बनता है तो आप यहाँ पर बहुत आसानी से बता पाऊँगे कि यह जो है यह थिनए यह बलकि क्या है दा है जो कि किसके लिए प्रयोग होता है बादल के लिए प्रयोग होता है तो इसने प्रेश्टników परशंद से बहुत इंपोर्टन चाह चीज़ में अपको सामने दए ना की स्को आप लोग लुग आ ठीक है इसको आप लो यह तो स्क्रीन शॉट ले लिजेगा यह इसको नोट करके रख लिजेगा ठीक है अगला प्रश्चन देखते हैं अगला प्रश्चन है मारा दास का पर्यायवाची है विकल्पे पादप बी ताथ सी भ्रत्य और दी श्रमिक तो सात्य ध्यार लखेगा दास मतलब होता है नौकर या सेवक नौकर या सेवक तो अगर हम यहां पर देखें कि दास का पर्यायवाची कौन सा होगा तो इसका अनसर होजाएगा विकल्प सी भ्रत्य ठीक है आगे देखते हैं मारूत मारूत का मतलब होता है सातियो हवा मारूद का मतलब क्या होता है हावा अब पूछा इसका पजय वाची क्या है तो A.W.U. B. Πृथवी C. तालाब D. देवता तो सात्यों यहाँ पर मारूद का पजय वाची होगा हावा का पजय वाची होगा विकल पे वाईू बाकी पृत्वी ताला और देवता इन सब से आप भली भाती तरीके से यहां सुचाव रूप से परचित है अगला प्राश्चा पृशून पृशून का पर्रजाय वाची बताना है तो पृशून जो होता है जाते हो ये होता है किसका फूल का पर जायवाची किसका होता है फूल का पर जायवाची अब विकल देखते है A. व्रच B. पुष्प C. चंद्रमा D. अगनी तो बहुत आसानी से आप बतातो कि फूल को आप किस नम से जनते हो तो बोलते हैं पुष्प तो इसका अंसर हो जाएगा विकल B. हमारा अगला परश्ट है कोदंड. साथियों ये इंपोर्टन पद है याद रखेगा कोदंड. ठीक है किसका पर जायवाची होता है तो यहाँ पर विकल्प A. बार, B. धनुष, C. पक्षी, D. निंदा तो साथियों ध्यान रखेगा कोदंड जो होता है वो उसका अर्थ जो होता है धनुष क्या होता है उसका अर्थ होता है धनुष और वो हमें मिला है विकल्प B में तो इस प्रिष्ट का अंसर होगा विकल्प B. धनुष, ठीक है अपने अगले प्रिष्ट की और बहुते हैं हमारा अगला प्रिष्ट है सेना का पर जायवाची आपसे पूछ रहा है तो विकल्प A. अनी, विकल्प B. सेनिक, C. आरी और D. अतनुष तो साथियों यहाँ ध पूछा जाता है कि अनीक जो है वो किसका परियावाची है तिधार लखेगा अनीक जो है वो सेना का परियावाची है अगर हम बात करें तो सेनिक जो है वो सेना का एक सिपाही हो जाएगा अरी की अगर बात करें तो साथियों अरी जो होता है वो परियावाची होता है शत् दुश्मन का और अगले पत की चर्चा करें अतनु साथ यह बहुत इंपोर्टेंट पद है अतनु किसका पजय वाची होता है तो ध्यार रखेगा अतनु जो पजय वाची होता है वो होता है काम देव का किसका होता है काम देव का पजय वाची होता है अतनु ठीक है तो इस प इसका पर्याईवाची है, विकल पे सहोदर, B, पती, C, प्रेमी, और D, तनुझ, तो इसका सब्सकियर तरनुटा है, आतमज सब्सक्राइवाची होता है, बेटा, क्या होता है, बेटा, ठीक हैं? अब यहाँ पर देखें, अगर हम देखें, गर निकालें, तो वो बनेगा वि तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर विकल्ब डी तनूज हो गया, इसका अंसर, अगर बाकी पदों की चर्चा करें, तो देखें यहाँ पर एक दिया हुआ है, सहोधर, सहोधर सब्द को जब आग तोड़ेंगे, तो साथियों यह तूटेगा, सहधन, सहधन उदर में, सहधन में, और सहोधर के अगर बात करेंगे, सहधन उदर, तो इसका मतलब क्या होगा, साथियों इसका मतलब होगा, कि एक ही गर्ब से, एक ही गर्ब से, उत्पन होने वाली संतान, एक ही गर्ब से, उत्पन होने वाली संतान, ठीक है, यानि ऐसी संताने, जिनका जन्म जो है, वो एक ही गर्ब से हुआ हो तीक है चाहे दो भाई हो और चाहे दो बहने हो और चाहे दो महलब एक भाई और एक बहन हो जिसको हम लोग सामानने भासा में सगे भाई बहन बोलते है सगे भाई बहन बोलते है उनको हम लोग हिंदी में किस नाम जानते हैं उनको हम सहोधर के नाम से जानते हैं ठीक है इसका मत्तब हो गया सगे भाई बहन सगे भाई बहन ठीक है सगे भाई बहन ठीक है यह पद बनेगा आपका तो इसके लिए पद होगा सहोधर ठीक है अगर पती तो पती आप लोग जानते ही है पती शब्द क्या जो पत बाचियों प्रेमी प्रेमी मतलब प्रेम करने वाला प्रेमी हो जाएगा ठीक है अगले पर श्रकी और परते हैं जात रूप साथ यो बहुत इंप्रूटन पर रहे जात रूप डिम्डमे से किसका परियाएवाची है विकल पे किरर बी चांदी सी स्वार्ण और डी ललित तो तो सोना यहां में लाए विकल्प सी में यानि इसका अंसर होगा स्वर्ण ठीक है अपने अगले प्रेश्ट के और बहुते हैं अगला प्रेश्ट हमारा दर्प ठीक है दर्प की अगर बात करें तो दर्प का परियावाची नहीं में से क्या है विकल्पे तिरसकार भी अहं करें तो साथ udah आहाँ पर गमंड दिया हुआ व कलप वी में यानी इसका अर्थ होगा अहंकार इस प्रकार से इस फ्रिष्ट का अंसर rugged B हमारा अगला प्रश्ट है दुहिता सब्द जो है वो किसका प्रयावाची है विकल पे आपगा B ग्रहणी C पतिवरता और D पुत्री तो साथियों ध्यान रखेगा दुहिता मतलब होता है दुहिता मतलब होता है बेटी और अगर बेटी की बात करें खेक है आँ अगर साथिर आगे बारे तो यहाँ पर देखेँ यहां पर बेटी का पड़ाय को आछिए हमने दिया दोहित अ किया दूहित है खी मेगा और ने ता की जगें करने यह पर में सब डूहित लिख देंगे क्या लिख देंगे दूहित लिख देंगे तो सात्यों क्या बन जाएगा दूहित जो है वो पद बन जाएगा किसका बेटे का यानि यह किसका पढ़ायवाची हो जाएगा बेटा का पढ़ायवाची हो जाएगा किसका हो जाएगा बेटा का हो जाएगा आप सा बेटी की जो बेटी होगी जयान रखेगा बेटी को अगर हम बोलने है दुहिता बेटी को अगर हम क्या बोलने है ऐसे याद रखेगा अगर बेटी की क्या हुई पुत्री हुई बेटी की जो हुई पुत्री तो बेटी को हम किस नाम से जानने है दुहिता के नाम से जानने है बेटी को क्या बोलना है दूहिता तो यहां पर मान लिए यह किसी की बेटी है यह पिता है ठीक है यह है पिता पिता की जो बेटी उसको क्या बोला दूहिता बोला यादि पुत्री का पड़या बच्छी हो गया अब यहां पर इस बेटी की जो पुत्री हुई तो इसके लिए मतलब यह इन दोनों की बिशे कट देखो तो क्या संब्द हुआ चाना फुरे जो है इसके लिए क्या बोलते हैं वह इत्वे को हम लोग पर लोग आप बोल चाल की वासा में नातिन के नाम से जानते हैं और साथियों ठ्यान लखेगा इस बेटी का अगर पुत्र हुआ बेटी का अगर पुत्र हुआ तो इस व्यक्ति से इसका जो संबंध होगा वो क्या कहलाएगा वो कहलाएगा सात्यों दोहित्र क्या कहलाएगा दोहित्र का मतलब हो गया यह क्या कहलाएगा यह कहलाएगा नाति क्या कहलाएगा नाति ठीक है तो दोहित्री क्या होगी यह रखेगा पेपर में आपसे दोहित्री और दोहित्र की चर्चा भी कर सकता है तो दोहित्री कौन हो जाएगी दोहित्री हो जाएगी नातिन और दोहित्र कौन हो जाएगा दोहित्र हो जाएगा नाति ठीक है अगली प्रिष्ण क्यों पढ़े है अगला प्रिष्ण हमारा धाता शब्द किसका पर्याइवाची है विकल्पे पज़ाएं सी पच्छ और डीहार धाना क्या कि धाता शब्द जो है वह विश्णु के साथ प्रयोग होता है यानि विश्णु का पर्यावाची होता है ठीक है आप लोगों ने आर्थी भी पढ़ी होगी ओम जैशियों का रहा है ठीक है इसमें क्या बोलते है ब्रह्मा हर विश्णु धाता ठीक है धाता या विधाता के रूप में तो यहां पर यह प्रयावाची किसका हो जाएगा विश्णु का हो जाएगा किसका हो जाएगा विश्णु का हो जाएगा अगर पर देखते हैं अर्शुमाली अर्शुमाली यह किसका प्रयावाची है तो विक हो देखा ठीक है सूर्य का परवाची हो जाएगा अंशुमाली हमारा अगला प्रश्ट है हाटक हाटक सब्द जो है वो किसका परवाची है विकल्पे पुत्र बी मृत्यू सी सोना और डी घोला तो सात्य धान्य केगा हाटक अगला प्रश्ट है मारा इसको स्वासा सुन्द कर लिए सात्य यहां पर लिख लिए यह पर लिख लिए यह प्रश्ट होना चाहिए जानवी क्या हो अच्छे है जानवी ठीक है इसको लिख लिए अब यहां पूचा जानवी किसका पर्याएवाची है विकल्पे संसार वी जानने वाली सी सुरसली और डी जहन्नुम ठीक है तो यहां पर जानवी शब्द जो है वो गंगा का पर्याएवाची होता है ठीक है किसका होता है गंगा का पर्याएवाची होता है और अगर गंगा का पद देखे तो सात्यों गंगा का पद जो मिलेगा उसको एक पर्याएवाची एक अन्ने पद होता है सुरसरी सुरसरी का मतलब क्या हुआ सुर्षरी का मतलब हुआ देवताओं की नदी देवताओं की नदी सुर्षरी का मतलब सुर्षरी हुआ थी उद्यां जहनुं धटो यह至 दिया हुआ है तो जहन्म किसका पर्यावाची होता है जहन्म जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं नरक ठीक है जहन्म आप लोगों ने कई बार सुना होगा जब कोई आप पे क्रोधित हो जाता है या गुसा होता है तो गुसा के नांसर था और उसके साथ जो इसका महत्तुपोर्ग विकल्प था उसकी चर्चा भी हम लोगों ने अगला प्रिश्ट देखते हैं शत्दल ये भी बहुत इंपॉर्टन सब्सातियों पर इच्छा के दिस्ट को से सत्दल किसका पर्यायवाची है विकल्पे समू भी सेना सी दश्यू और डी सरसिच तो साथ दयान रहेगा सत्दल का मतलब होता है कमल सत्दल का मतलब क्या होता ह है कमल और अगर कमल की आप चर्चा करें तो कमल के लिए इस प्रिश्ट का सही विकल्प होगा विकल्प डी जो कि है सरसिच तो इस प्रिश्ट का सही अंसर होगा विकल्प डी सरसिच आप साथ एक प्रिश्ट और बनता है यहां पर देखें अगर आप से पूछा जाए कि स सारसिज का मतलब क्या होता है क्यों करने करके अपस्था लेकिन उपस्तित हुआ था लेकिन अब इस प्रकार से कि सार्सिज जैसे कमल каждалась मी बोलते हैं कमल को सरसिज भी कमल को नील कमल भी बोलते हैं तो अगर हम बोले कि कमल जो है तालाब अत्वा सरोवर में खिलने वाला कमल होता है साथ्चों अगर उसके लिए एक शब्द का प्रयोग करेंगे तो वो एक शब्द आपका कौन सा हो जाएगा वो हो जाएगा सरसिज कभी भी वाक्यांस में आपसे पूछ दी जा जाए कि तालाब में खिलने वाला कमल क्या कहलाता है और विकल्ब देख लिए इस प्रकार से दिया हो आपके साबने जलज सरसिज ठीक है एक दे दिया हो पुंडरीक और दूश्रा दे दिया हो शत्दल शत्दल तो अब यहाँ पर देखे चार विकल्ब बने यह चारो ही किसके परयाव आची है लेकिन यहाँ पर विसेश पूछा क्या गया है सरोवर अत्वत अलाब में खिले वाला कमल तो उसके लिए सही पत क्या होगा विकल्ब बी हो जाएगा सरसि जिसका अंसर हो जाएगा ठीक है पका अगली प्रिश्ट क्यों परते हैं हमारा अगला प्रिश्ट देखते हैं कैवल्य साथ यह भी बहुत इंपोर्टन पद है कैवल्य किसका पजय वाची है विकल्पे दंड वी प्रीती सी केशव और डी निर्वार तो आपने को ने सब्द कई बार सुना होगा कैवल्य का मतलब होता है शाक्तियों ग्यान अत्वा मोक्ष ग्यान अत्वा मोक्ष की प्राप्ति कर लेना ठीक है ग्यान अत्वा मोक्ष की प्राप्ति कर लेना ठीक तो अगर देखें तो ग्यान अ निर्वान के नाम से जानते हैं, जो किया कादी है, वो विकल्प D में दी है, तो इस प्रस्ट का अंसर हो जाएगा, विकल्प D, निर्वान, ठीक है? अगरा प्रस्ट देखे, म्रगांग, किसका परियावाची है? विकल्पे, लोचन, B, म्रग, C, सुधाकर, और D, कलोल, साथ हो जाएगा, कलोल हो जाएगा, ठीक है? अब हम लोग देखते हैं, तो म्रगांग का मतलब सात्यों क्या होता है, तो धाने के का मतलब होता है, चंद्रमा, म्रगांग का मतलब क्या होता है, चंद्रमा, ठीक है? और अगर चंद्रमा की हम लोग चर्चा करे, तो यहां पर चं हम मिला है विकल्प सी सुधाकर में कि के सुधाकर का मतलब क्या होता है साथ देखे सुधाकर का मतलब होता है सुधा प्लस कर सुधा जो होता हूं किसका प्रयाव अची होता है वह अम्रत का होता है और कर का मतलब होता है प्रेकार से स्वामी तो जो अम्रप का स्वामी है जो अम्रत को धारन करता है उसके लिए हम सुधाकर प्रेयोग करते हैं Я और वो पद होता है सातियों हमारा क्या होता है वो कहलाता है चंद्रमा तो म्रगांग का सही आंसर हो जाएगा विकल्प सी शुधाकर ठीक है अब यहाँ पर म्रग का मतलब क्या होता है सातियों तो म्रग का अर्टोगा हेरा लोचन आप सभी जानते हैं लोचन का मतलब होता है आख लोचन का मतलब होता है आख और एक इंपॉर्टेंट पर साथी आपर जो आया कलोल कलोल का मतलब होता है साथियों कलोल का मतलब होता है लहर अत्वा धारा लहर अत्वा धारा ठीक है यह धार रखेगा यह बहुत इंपॉर्टेंट पर लहर अत्वा धारा अगले पर श्र है कई बार परिट्चा में पूछा गया है वाईशाक नंदन का प्रयायवाची क्या है विकलपे ड elites दो कोवा ओर गल दिगरा तो सब्सक्राइन नखिये वह का गध्य कर पालते को बожно होते हैं अब important क्या है साथ यो परिच्छा में कई बार गदे के परियावची पूछेंगे कि गदा का परियावची क्या क्या होता है तो द्यार रिकाएगा गदे के कुछ परियावची आप लो रट करके जाएंगे परिच्छा की पुस्तकों आपके पास जो भी किताब होगी उस किताब में गधे के पर्यावाची आपको दिये होंगे उसमें से तीन चार पांच आप उनके जो पर्यावाची है उसको निकाल करके याद कर लीजेगा परिच्छा के दिश्टिकोर से ये बहुत महतुपून है अगले प्रिश्ट के अगर हम चर्चा करें तो अगला प्रिश्ट महाना अंबक अंबक किसका पर्यावाची है तो विकल पे लोचन बी चुमबग सी आ और डी अनुचर तो अगर हम यहाँ पर देखें तो अंबक जो होगा वो आख का पर्यावाची होगा और पीछे हम लोग देखकर के आए है अांख का पर्याय बाची होता है सातियों लोचन जो कि कहा दिया है वीकल्प A में दिया हुआ है इस प्रकार से इस प्रेश्ठ का आंसर हो जाएगा वीकल्प A लोचन ठीक है अगले प्रेश्ट के और हम लोग बोलते है हमारा अगला प्रेश्ठ है खानक लोगा विकल भी ठीक है काम देवेंबर आया सात्य जाथ ध्यान रखेगा काम देव के पर अद्वाची आप लोग आद करने जिएगा पेपर में काम देवके पाद्याथ भाची भी बहुत पूछे यहां पर इसको आय कर लिजे एरावत होतने होता है मलकि इसको एरावत बोलते है ठीक है तो घोले का पर्यावाची यहां पर अगर देखें तो घोले का पर्यावाची साथियों यहां पर होगा विकल्प डी वाजी वाजी होगा ठीक है वाजी मतलब घोड़ा होता है अब मधवा अगर हम चर्चा करें तो साथियों मधवा हम बोलते हैं इंद्र को, किसको बोलते हैं इंद्र को, इंद्र के पर्यावाची भी, आप लोग अपनी पुस्तक से निकाल करके याद कर लिजेगा, इंद्र के पर्यावाची भी आप लोग अपनी पुस्तक से निकाल करके याद कर लिजगा तलाग की अगर आप बात करें तो तलाग का साथी होता है ये तालाब का परजाएवाची होता है तलाग जो होता हो किसका होता है तालाब का परजाएवाची होता है तो इस प्रकार से अपने इसके जो विकल्प है उनकी चर्चा को पूर किया हाथी यहां प के नाम से जानते ही, यह भी दान निकताएं पर इच्छा मेरा इसमेर पूछा जा सकता है कि आई रावत क्या हो जाएगा आई रावत अगला पिस्ट है हमारा शमशीर शमशीर शब्द किसका पर्याइवाची है तो विकल पे शूरवीर भी तालाव सी तलवार और डी भावरा ठीक है तो साथ विद्यार के का शमशीर जो होता है वो तलवार का पर्याइवाची होता है और तलवार के अगर हम चर्चा करें, तो तलवार के अन्य पर्याइवाची होते हैं, असी, करवाल, करवाल और चंद्रहास, असी, करवाल और चंद्रहास, ये तलवार के अन्य पर्याइवाची है, तो यार रखेगा शम्सीर जो होगा, वह विकल्प सी तलवार का वाची है विकल पे उर्वशी वी धरनी सी तरनी और डी ब्राम्मी ठीक है तो दर्वी जो होता है वो धर्ती का पर्यायवाची होता है किसका होता है धर्ती या इसी को मूल सकते हैं प्रत्वी का पर्यायवाची होता है प्रत्वी का पर्यायवाची होता है और अगर हम देखे तो यहां पर प्रत्वी का प्रत्वि का प्रत्वी का प्रत्वी का परत्य वाची सिया विखल्प विन दधर्णी थार्णीक क्यों अतौन question and are अरविंद अरविंद शब्द किसका पर रहे बाची है विकल्प A अरब निवासी B अरभी C कमल और डी भ्रहर तो साथ ध्यान रखेगा अरविंद जो होता है वो कमल का पर रहे बाची होता है इस प्रिश्ट का आंसर होगा विकल्प C ठीक है बागी के तीनों जो है वह बी इंद्र सी विष्णू और डी देवता तो सात्य ध्यान रखेगा यहां पर बहुत से हमारे मित्रों को इसकता है यह प्रिश्ण जब भी परिच्छा में आए तो आप थोड़ा सा समय लेकर के सोच के आंसर लगाए क्योंकि इस प्रिश्ण को पढ़ते ही जल्दबाजी मे तोड़ते हैं तो यह पद तूटता है चतु धन आनन चतु धन आनन और देखें जब हम बात करते हैं चतु मतलब तो इसका आर्थ हो जाता है चार और आनन जो होता है यह इसका परियावाची होता है सात्यों मुह या मुख ठीक है तो आप देखें क्या मना यह पद बनता ह चार मुख है जिसके चार मुख है जिसके अब बताए सातियों क्या कभी आपने विश्णु के चार मुख देखें विश्णु के बेटा चार मुख नहीं है बलकि विश्णु के क्या है चार भुजाएं है इस कारण वो क्या कहलाता है इस कारण वो चतुर भुज कहलाता है क्य हुआ चार भुजाए हैं जिसकी चार भुजाए है जिसकी और चार भुजाए अगर जिसकी होगी तो वो कहलाएगा विश्णु यहां पर भुजाओं की चर्चा नहीं कर रहा है यहां पर मुख की चर्चा कर रहा है और चार मुख की अगर चर्चा करें तो साथियों वो है व अगर चर्चा करें तो इंद्र के कुछ परे है быть आप देखे के जैसे मैं thoujen पीछे पता या he पर जैवाची क्या था इंद्री का एक पर जैव अची तो मदवा इंद्र का दूसरा पर जयाetrी क्या हो सकता है तो एक परियावची सात्यों सकता है देवेश एक परियावची हो सकता है सात्यों सूडेश ठीक है और एक अगर हम बात करें तो सात्यों एक इसका परियावची जो परिच्छा में कई बार पूछा गया है वो परियावची होता है शक्र क्या होता है शक्र ठीक है शक्र किसको बोलते हैं इंसरे इंड्र को बहुत अच्छा हो बहुत चर्चित परियाव अच्छी होता है जिसको हम लोग tah Tag इंद्र को बोलते हैं तो साथ यह कुछ इंपॉर्टेंट पद थे जो कि मैंने इंद्र से संबंदित अपनी चर्चा में शामिल किये इसके अत्रिकते भी कुछ पद होंगे वह आप लोग पर देख सकते हैं ठीक है तो यहां पर इस प्रिश्ण का अंसर हमारे हो गया विकल प का आप पर दैबिवाची होता है साथियों विकल्प डी का लिंदी इकल्प डी का लिंदी चिकें अर्याद रखैगा अगरहं बात्रे करें रतनाकर उसाथी और नदीश यह तीनों जो है यह सातियों समुद्र के पर nowasoo कि समुद्र पृष्ऀ प्रश्ड बन जाएंगे अब साथ यहाँ पर एक तत्थ से में आपको अवगत करा दू जो परिच्छा के वो शूर की पुत्री है, किसकी पुत्री है, शूर की पुत्री है, यानि अगर हम चर्चा करें, तो इन दोनों में क्या संबन्द है, तो इन में पिता पुत्री का संबन्द है, किसका संबन्द है, पिता पुत्री का संबन्द है, अब यहाँ पर इस तरफ में लाक्त हो रहा ह बेटी के पर्यायवाची को जोड़ दीजे तो उससे जो पर्यायवाची मिलेगा वो सात्यों किसका मिलेगा या मुना का मिल जाएगा या दूसरे प्रकार से हम कहें कि सूर्य में सूर्य के पर्यायवाची में अगर हम क्या करें जा प्रत्य को जोड़ दें किसको जोड़ दे जा प्रत्य को जोड़ दे, तो भी हमें जो पढ़यायवाची मिलेगा, वो किसका मिलेगा, या मुना का मिल जाएगा, एक एक जांपल के मद्ध्यम से हम आपको बताए, जैसे देखे, सुर्य का थोड़ी देर पहले हमने पढ़यायवाची पढ़ा था, ताराली, क्या पढ़ अब लोग ने अनुप्रा सलंगकार में एक्जामपल बहुत बार सुना होगा पर इच्छा में कई बार पूछा गया है तो बेटी का पर आवाची थोडी देर पहले आप इमने देखा तनुजा हुआ तो सुता तनुजा या इसका हम यहांपर क्या करें एक और बेटी का पर आवाची बन जाएंगे यह मुनाखे किस के बन जाएंगे या मुनाके इसी प्रकार से अगर सूरी के पर्याव अची देखी तो सूरी के पर्याव अची क्या है जैसे मैंने बोला तरानी इसी प्रकार भानू भानू रवी रवी हंस अर्क ये सब किसके हैं साथियों ये सभी सूरी के पर्याव अची हैं अगर इन सब में हम क्या करें इन सब में हम जा को जोड़े इन सब में हम क्या करें जा को जोड़ेंगे ऊबुधने ज़िया पुब करके या बेटी के परिया बाची को जोड करके हमें किसका हमें यमुना का पर्यायवाची प्राप्थ हो जाए करते यहां करेक्स लो कि यमुना का पर्यायवाची अधे अगरे प्रश्ठ की उर्गत हुआ है और देखते है अगला हमारा अगला साथ्यों चंद्रीग किसका पर्यायवाची है चंद्रीग किसका पर्यायवाची है विकल्पे हवा B पूत्र झी और दी घुन्र्टन भो करेंसे दिया होओं इस प्रहिस्ट का सही अंसर होगा विकल्प C, भ्रमर, अपने अगले प्रिष्ट की ओर बने, हमारा अगला प्रिष्ट है अंज, अंज किसका पजयावाची है, विकल्प A, गुलाब, B, पद्म, C, अंदाज, और D, काजल, तो साथ ध्यान लेकर अंज शब्द जो है, अंज शब्द का जो है, वो क काजल का पजयावाची होगा, तो इस प्रिकार से इस प्रिष्ट का सही अंसर हमारा होगा, विकल्प D, काजल, हम अपने अगले प्रिष्ट को देखें, तो हमारा अगला प्रिष्ट है, मेग पुष्प, मेग पुष्प जो है, वो किसका पजयावाची है, विकल्प A, पल जल तो इस प्रकार से साथियों आज का जो हमारा विशेशांग था पर्यायवाची से संबंदित उसकी चर्चा जो है वो आज हमने यहां पर पूर्ण की साथियों आशा करता हूं कि यहां पर जो तत्थ और जिन बिंदूओं से मैंने आपको अवगत कराने का प्रयास किया है आपको समझाने का प्रयास किया है वो आप सभी के लिए परिच्छा के दुष्टिकों से महत्तुपूर्ण शिद्धोंगे अपनी चर्चा को और संबाद के कारकम को हम इसी प्रकार से जारी रखेंगे अपनी आज की चर्चा को यहीं पर विराम देते हैं आप सभी को जैह आप झाल आप से महत्तुपूर्ण झाल के लिए खब के लिए खेंगे अपनी जी है है यहीं पर विरा भादाने में दुष्टिकों से महत्तूर्ण जी हैं पर दो खब का रखेंगे नती